खम्मा गणी साथियों, खेती किसानी यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, आपने तोरई की सब्जी खाई होगी, लौकी की तरह ही तोरई होती है। जैसे अभी मैं आपको बताता हूँ, मेरे हाथ में ये तोरई है पूरी। अब आपने तोरई की खेती भी की होगी, अगर नहीं की है तो भी खेती कैसे करते हैं वो बात करेंगे। और सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि तोरई को बो दी और फल लगना शुरू हो गया उसके, और हम अगर फल को चखते हैं तो वो मीठा होता है, और कुछ समय बाद बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फल लगना शुरू हो जाता है और वो फल कड़वा हो जाता है। इसका रीज़न क्या है? इसकी research में मैं दो दिन गंवा चुका हूँ। काफ़ी सारे सीनियर अधिकारी से बात की है, काफ़ी सारे कंपनियाँ जो है एग्रीकल्चर में जो काम कर रहे हैं उनसे बात की है, तो कोई कंपनी कहती है सर हमारे से बीज नहीं खरीदा आपने इसलिए वो तोरई कड़वी है, आप अगर हमारे से खरीदते हैं तो हम वारंटी के साथ और गारंटी के साथ वो बिल देते हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं दोस्तों, आज अपन बात करने वाले हैं कि तोरई की खेती कैसे करें और ये कड़वी क्यों होती है। जैसे आपने देखा होगा कि करेला हमेशा कड़वा होता है, तो आप कहेंगे कि वो तो प्राकृतिक स्वभाव है, लेकिन वो भी प्राकृतिक स्वभाव नहीं है, करेला कड़वा ओपन होने का भी कारण है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि तोरई की खेती कैसे करते हैं। अब अगर आपने मेड़बंदी कर रखी है, जैसे मैंने कर रखी है, वैसे पूरी तारबंदी कर रखी है आपने, और या फिर आपने ऐसे मतलब कांटेदार कोई मेड़बंदी कर रखी है, या फिर आपका पूरा खेत है उसमें बोना चाहते हैं आप, तो सबसे पहले खेत की तैयारी कर लो। खेत की तैयारी करने के बाद इस तरह आपको दोरे बनाने होते हैं और दोरे के अंदर की साइड में आपको बीज को बोना पड़ता है। यही बीज अगर बारिश के समय बोते हैं आप, जो बेड है उसके ऊपर या डोली है उसके ऊपर आपको बीज बोना है। रीज़न ये रहता है कि बहुत ज़्यादा बारिश आती है, बहुत ज़्यादा पानी होता है, तो उसकी वजह से भी ये ग्रोथ कम कर पाती है या फिर वो पौधा सड़ जाता है। इस वजह से आप ये कर सकते हैं। लेकिन अगर आप गर्मी में, ये अभी आप देख रहे हैं वो फरवरी महीने में बुआई की है और अभी आप देख रहे हैं तोरई लगना बहुत ज़्यादा शुरू हो गई है, तो इस तरह आप तोरई की खेती कर सकते हैं। और अब बात आती है कि करेला कड़वा क्यों होता है। दोस्तों, करेला के कड़वापन होने का भी ये कारण है, एक रासायनिक कारण है। उसके अंदर पौधे से लगाकर, पत्ते से लगाकर, फल से लगाकर सभी में एक तत्व होता है, उसका नाम है मेमोरडिसिन। मेमोरडिसिन मेमोरडिसिन के कारण वो करेला कड़वा होता है। अब बात करते हैं कि आप खीरा ककड़ी खा रहे हैं, वो भी कभी-कभी कड़वी लगती है। क्या वो जन्म से ही कड़वी है या फिर बाद में कड़वी होती है? तुरई है वो भी आप खा रहे हैं तो कभी कड़वी लगती है, कोई मीठी लगती है, तो क्या उसका कारण है? तो आपको बता दूं मैं कि ये जो खीरा ककड़ी और ये दोनों ही एक यौगिक तत्व, एक रासायनिक तत्व के कारण कड़वी हो जाती है। दोस्तों, अगर ये ऊपर का जो भाग है, यानी कि ये खीरा ककड़ी या फिर तुरई, इसके ऊपर का भाग है, उसको अगर मैं खाता हूं, देखिए दोस्तों मैं अभी खा के बताऊंगा। दोस्तों ये अभी कड़वा लग रहा है पूरा का पूरा, ये अभी पूरा कड़वा लग रहा है, कसेला लग रहा है। अब अगर इसकी बेल को खा के दिखाऊंगा मैं तो भी कड़वा होगा, लेकिन अगर मैं यहां से, अपन क्या करते हैं, तुरई लेते हैं, कहीं सब्जी लेते हैं, यहां से तोड़कर फिर टेस्ट करते हैं। चलिए मैं यहां से टेस्ट करता हूं, हल्का सा कड़वा लग रहा है ये भी। अब मैं यहां से बीच में से तोड़ के मैं टेस्ट करता हूं। चलिए दोस्तों, ये तो मीठा लग रहा है, मैं थूक नहीं रहा हूं, ये तो मैं खा रहा हूं पूरा। दोस्तों अब समझते हैं कि तुरई किस कारण से कड़वी लगी है यहां से, और नीचे की साइड से क्यों मीठी है ये, और कभी-कभी पूरी कड़वी क्यों हो जाती है। दोस्तों इसमें जो तत्व पाया जाता है, जो ऊपर का भाग है, जो बैल है, उसमें कुकर बिटासिन नाम का एक रासायनिक तत्व पाया जाता है। और जब भी आपने जैसे बुआई कर दी है और उगना शुरू हो गया है और फल लगना शुरू हो गया है और आप पानी बराबर नहीं देते हैं, यानी कि तीन से चार दिन में आप पानी दे रहे हैं और आप जाते जाते पाँच से सात दिन में पानी देते हैं, तो उसकी वजह से भी ये कड़वापन ज़्यादा हो जाता है। जो कुकर बिटासिन यौगिक तत्व है वो क्या करता है, ज़्यादा जमाव कर देता है, उस कारण से ये कड़वी हो जाती है। खीरा ककड़ी में भी यही कारण रहा है। दूसरा, जैसे कि पूरी गर्मी बहुत छाई हुई है, अभी आपको पता है काफ़ी सारी लू चल रही है और गर्मी थी, और जो ताउते नाम का जो चक्रवात आया था वो एक से दो घंटे में पूरी तरह से तबाह करके पानी पानी कर दिया, यानी कि अंदर से जमीन तप रही थी और अचानक से बारिश आ गई। उसकी वजह से क्या हुआ कि पूरी तरह आर्द्रता ज़्यादा फैल गई, पूरी तरह से वातावरण पूरा चेंज हो गया, यानी कि वातावरण ही पूरा डिस्टर्ब हो गया। उस वजह से ये कुकर बिटासिन जो यौगिक तत्व है, जो रासायनिक तत्व है, उसने जमाव ज़्यादा कर दिया और इस कारण से ये तुरई कड़वी हो गई है। अब आपको इसका जवाब मिल गया होगा कि करेला कड़वा क्यों होता है, मोमोर्डिसिन यौगिक के कारण होता है। तोरई और खीरा ककड़ी जो कड़वी क्यों होती है, कुकर बिटासिन नाम के यौगिक तत्व, रासायनिक तत्व के कारण होती है। तो आपको सावधानी क्या रखनी है, अगर आप गर्मी में तोरई या खीरा ककड़ी की खेती कर रहे हैं तो समय से समय पर पानी देना चाहिए। साथ में ही अगर आपके पास में वेस्ट डिकम्पोजर हैं तो आप अपने दोरे में पानी के साथ चला दीजिए। जैसे अभी ये एक दोरा है पूरा लगभग चार सौ से साढ़े चार सौ फीट लंबा है। तो इसमें मैं लगभग देख लीजिए आप एक लीटर से दो लीटर पानी में डाल के मैं चला सकता हूँ। और अगर इसमें मैं आवश्यकता अनुसार जब तक जैसे वहाँ तक जा रहा है वैसा आप उसमें वेस्ट डिकम्पोजर दे सकते हैं। अगर आपके पास वेस्ट डिकम्पोजर नहीं है तो फिर आपको क्या करना है? तो कल एक कृषि विशेषज्ञ बंशीलाल धाकड़ जैविक राजपुरा, उन्होंने जो मेरे को सलाह दी वो भी आप सुन लीजिए। वो सलाह थी कि आपके पास गाय तो है ना, गाय है तो उसका गोमूत्र ले लीजिए। जैसे एक बीघा है तो उसमें आप चार टंकी बनानी है, एक टंकी में आप एक लीटर गोमूत्र ले लीजिए। एक लीटर गोमूत्र में फिर आप थोड़ी सी राख ले लीजिए, इन दोनों को मिक्स कर दीजिए और मिक्स करने के बाद आप पानी के साथ साथ इसको चला सकते हैं। यानी कि एक बीघे में चार लीटर गोमूत्र लेकर पानी मिलाकर आप इसे देते हैं तो भी काफ़ी फायदा होता है। इससे क्या होता है कि जो आपकी फसल है उसमें काफ़ी फायदा हो जाता है, ग्रोथ ज़्यादा होती है, जो ये कड़वापन है वो कुछ हद तक नहीं आता है। इससे सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि गायों की रक्षा हमेशा होती रहेगी। कोई भी किसान ऐसे नहीं कहेगा गाय दूध नहीं दे रही है तो इसको भगा दीजिए। तो गाय का मूत्र भी काम आ रहा है। आप देखते हैं कि जो रात्रि जागरण या फिर कुछ भी हवन वगैरह करते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, गोमूत्र चाहिए। मैं हकीकत सुनाता हूं आपको कि आजकल जहां पर भी आप हवन वगैरह देख रहे हैं तो गोमूत्र को खरीद कर ला रहे हैं और वो सही से गोमूत्र नहीं है, वो कोई शुद्ध गोमूत्र नहीं होता है। वो आप देख लीजिए, कलर देख के भी पता चल जाएगा आपको, हल्का सा पीला करे, पता नहीं उसमें कलर है या फिर गोमूत्र है, लेकिन वो भी आप खरीद कर ला रहे हैं। घर पर ही गाय का पालन करके गोमूत्र यूज कीजिए, गोबर का यूज कीजिए और इसका घी, दही, दूध सब कुछ काम आने वाला है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी लगी हो, तो आपका फर्ज बनता है, आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पूरे देश में फैलाना और लाइक करना, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना, साथ में ही घंटी का निशान जरूर दबाना। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय जवान, जय किसान, वंदे मातरम।